नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रमेश जोशी आज आप लोगों के बीच में लाया हूँ नवजात बच्चों में खीस का महत्व किस प्रकार बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नवजात बछड़ों में खीस के महत्व के बारे में हमें कई बार जानकारी ना होने के कारण हम उसका नुकसान उठाते हैं। जिस प्रकार दूध देने वाले पशु की देखभाल आवश्यक है, ठीक उसी प्रकार जन्म के तुरंत बाद बछड़े अथवा बछड़ी की देखभाल भी अत्यंत आवश्यक है। विशेषकर खीस को नवजात बच्चे को पिलाना, खीस नवजात बच्चे को दिया गया जाने वाला पहला अनमोल उपहार है। खीस के विश्लेषण में बच्चों के जन्म से तीन से पाँच दिन बाद तक होता है। खासकर जब नवजात बच्चों के लिए यह पोषण और तरल पदार्थ का मुख्य स्रोत है। खीस रोग क्षमताओं को बढ़ाने में सहायक है क्योंकि इसमें गामा ग्लूटोलिसिन उपस्थित होता है, जो कि एंटीबॉडी का स्रोत है, जो कि जानवर को जन्म के बाद संक्रमण तथा बीमारियों से बचाता है। खीस पेट साफ करने वाली दवा का भी कार्य करता है, जो कि प्रथम मल अर्थात म्यूकोनियम को बाहर निकालने में सहायता प्रदान करता है। अतः बछड़े को विभिन्न प्रकार की बीमारियों से बचाने एवं पेट साफ करने के लिए नवजात पशुओं के लिए प्राकृतिक अनमोल उपहार है, क्योंकि ये प्रकृति के द्वारा दिया गया अनमोल उपहार है। <clears throat> खीस में प्रोटीन में सामान्यतः दूध की अपेक्षा ज़्यादा मात्रा में होता है, क्योंकि अगर इसको बछड़े को जन्म के तुरंत 12 घंटे के अंदर बछड़े को यह खीस पिला दी जाती है तो उसके अंदर बहुत से बीमारियों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाती है। बच्चे को जन्म के आधे घंटे के अंदर अगर इसको पिला देते हैं तो यह उससे भी ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होगा, क्योंकि एक लीटर खीस पीने से नवजात बछड़े में सभी बीमारियों से लड़ने की क्षमता आ जाती है, क्योंकि उसके अंदर गामा ग्लूकोटिलिन होता है, जो कि बछड़ों को भविष्य में कई खतरनाक बीमारियों से बचाने में सहायक होता है। इसके अतिरिक्त इनमें इसमें विटामिन ए और विटामिन बी कैप्सूल दूध से काफ़ी मात्रा में अधिक होता है। खीस को नवजात बछड़े को पिलाने के लिए एक दिन में चार पाँच बार करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, अर्थात नवजात बच्चे के शरीर के वजन का लगभग दस प्रतिशत खीस चार पाँच बार पिलाना चाहिए। खीस कम से कम पाँच दिन तक पिलाया जाना चाहिए। यह बच्चे का पहला मल निकालने में सहायक होता है। यदि बच्चे को माँ का खीस उपलब्ध ना हो तो किसी भी प्रकार का भैंस का खीस पिलाना चाहिए। खीस का स्वाद आंशिक रूप से कड़वा होता है, जबकि बच्चे के दूध का स्वाद अपेक्षाकृत मीठा होता है। तो खीस को कृत्रिम विधि से भी बनाया जा सकता है। अगर हम चाहें तो खीस को कृत्रिम विधि से भी बना सकते हैं। उसके लिए भी बहुत सारी चीज़ें हैं। कच्चा अंडा, एक लीटर दूध, दस मिलीलीटर अरंडी का तेल, उसको मिश्रण कर भी हम तीन बार अपने बछड़े को दे सकते हैं। कई बार खीस की कमी ना होने की वजह से हम तो कृत्रिम विधि से भी खीस को बना सकते हैं, जिससे कि हमारे पशुओं में हम कई बार उसको बेहतर शरीर के लिए उसके दिया जा सकता है। तो आप अपने बच्चों को खीस का महत्व ज़रूर दें।